नमस्कार दोस्तों, RC study में आपका स्वागत है। आज हम लोग अध्ययन करेंगे मिश्रण तथा यौगिक में अन्तर। तो अब यहाँ पर जो है यानी मिश्रण, तो मिश्रण दो या दो से अधिक है द्रव्यों को किसी भी अनुपात में मिलाने पर बनता है। जो यौगिक होता है वह यौगिक दो या दो से अधिक तत्वों के निश्चित अनुपात में रासायनिक संयोग से बनता है। फिर उसी प्रकार दूसरा जो है मिश्रण बनाने के प्रक्रम में कोई रासायनिक परिवर्तन नहीं होता है, अर्थात ऊर्जा का भी आदान प्रदान नहीं होता है। लेकिन यौगिक में जो है यौगिक निर्माण में रासायनिक परिवर्तन होता है, अर्थात या तो ऊर्जा अवशोषित होती है या तो ऊर्जा उत्सर्जित होती है, निकलती है। फिर उसी प्रकार तीसरा जो है मिश्रण में इनके अवयवों के गुणधर्म विद्यमान होते हैं। यौगिक में गुणधर्म, उनके जो गुण होते हैं उनके अवयवों के गुण से अधिकांशतः भिन्न होते हैं। फिर जो है चौथा अंतर, मिश्रण के गलनांक व क्वथनांक निश्चित नहीं होते। जैसे वह कितने डिग्री सेल्सियस पर वह गल जाएगा या उसका क्वथनांक यानी क्वथन होगा, यह निश्चित नहीं होता है। लेकिन यौगिक के गलनांक व क्वथनांक निश्चित होते हैं। मिश्रण प्राय विषमांगी होते हैं और जो यौगिक होते हैं वह समांगी होते हैं। फिर उसी प्रकार जो है मिश्रण जो होते हैं, मिश्रण के अवयवों को भौतिक विधियों द्वारा पृथक किया जा सकता है, लेकिन जो यौगिक के अवयवों को भौतिक विधियों द्वारा पृथक नहीं किया जा सकता है।